हाई, सलाम अलगूम, गुला अप्टर नून, नमस्कार, सस्यकार, मत्रा की नगरीं के रादे, रादे, आठ महीने, आठ महीने का टार्चर, सबसे पहले, आप सब लोगं का 138 करोण भारतियों का, अपने देश वाद्शियों का, मैं शुक्रिया अदा करना चाहूंगा, धन्निवाद अदा करना चाहूंगा, जिनोंने, मेरे लिए, शोचल मीडिया पे हो, चाहे, दौाएं मागी हो, चाहे, प्रातना की हो, चाहे, सूझ भी नहीं सकता था कि लोग मुझे इतना चाहते हैं आप सब का बहुत-बहुत शुक्या वरना तो इस बार जेल में इतनी मतलब पांच दिन तक पांच पांच दिन तक मुझे खाना तक नहीं दिया गया इतना टॉर्चर किया गया मेंटली भी और फिजिकली भी कि क्या बताओं आपको अगर कहा जाए खुद को पोशर का सिकार हो गया हूं पैर दिखो गए कभी दिखाता हूं तो ऐसा लगेगा कि मतलब लकड़ी हो गया कि आप में निकल आया बाहर स्वक्तिल और अ कर दिशुरी का बहुत शक्रिक गजार हूं दिशीन एं दिशाविकल अरूनरत एक बहुत अच्छा दीशिजन दिया है लो मेरे और लें ने बहुत अच्छा आड़र दिया है और अकॉना सापील अने था वो देश की यूनिटी के लिए अखकनधा के लिए एक जुटता के लिए था और उन्होंने साफ साफ कहा है डॉक्टर कफील ने हैल्थ पर बात कि है इंप्लाइमन्ट पर बात कि है एजुकेशन पर बात कि रोटी, कपड़ा, मकान पे बात की है, हाँ जरूर NTC के खिलाब बुला है, NRC के खिलाब बुला है, पर ये भी कहा है, कि जो भी प्रोटेस्ट हो, गांधी जी के आहिंसा के सद्भावना के साथ होना चाहिए, कोई हिंसा नहीं होनी चाहिए, सभसे भाई मिलकर, भाईचारे क के साथ मिलकर सबको साथ हाना चाहिए पिर भी उसके बाद जिस तरह से मुझे टॉर्चर किया गया मुंबई एरपोर्स से पकड़ गया तालीज घंटे तक इंट्रोगेट किया गया कि स्टीफ की टीम ने ऐसे सवाल पूछे अरे आपने तो कोई पाउडर बना लिया है जिससे करोड़ों इंडियन मर जाएंगे मैंने का भाया मैं डॉक्टर हूं बच्चों का मैं कहां से पाउडर मना लूँगा करोना की बात कर रहा है तो आप चाइना से पूछे आप सरकार गिना रहा चाहते हैं हमारे पास फोन रिकॉर्ड हम निकल लाई सुना दीजिए एक भी सबूत आपके पास हो तो मैं कोई पॉलिटिशन तो हूँ नहीं आप जपान गए थे मैंने गहां पाकिस्तान क्यों नहीं बोल दिया अरे जपान कैसे इंडिया से बाहर कैसे जा सकता हूँ जब पासपोर्ट मेरा जुडिशरी के पास जमा है तो एक तरह से बहुत चौर्चर किया फिर जेल में रहके जेल में ऐसी जहां रखा जहां पे 150 कैदी थे वो नौ महीने का बियाडी आक्सियन ट्रेजिडी के बाद जो नौ महीने का दर्द था उसको उससे ज़्यादा उससे कई गुना हजारों गुना ज़्यादा पत्ली पानी की तरह दाल कच्ची रोटियाँ वही सुबा शाम खाना है जीना था उमीद थी कि आप लोगों से दुबारा मिल सकूँगा मुखातिब हो सकूँगा आप लोगों से बात कर सकूँगा और आप सबकी दुआये काम आई है आज आपके साथ हूँ फिर से दुबारा हाँ आसिब बाइं तन्वीव आई स्लाम खूंग मत्रुआ की नगरी पृष्ण जी की पवित नगरी में रहे के बहुत कुछ सीखा कि किस तरह से भगवान कृष्ण ने कहा है कि कभी भी किसी को धोका नहीं देना अपना दिल साफ रखना यही धर्म होता है और हम लोग रमायड देखते थे नोवए से दसवए तक हर रोज आता था लागडाउन के टाइम भी तो उसमें भी जो उत्तर रमायड में महाश्री वालमीकी जी ने श्री रामचन जी को जब एक बात कही थी जब उन्होंने धनुशुरा उठा लिया श्री लवकुष के खिलाफ ही तो उन्होंने कहा था कि राजा का धर्म राज धर्म होता है राज हट नहीं पर यहां तो राजा मेरा बाल हट पे आ गया बच्चों की जान बचाने के इतनी बड़ी सजा दोगे भाई कि क्या बच्चों को जान बचाना इतना बड़ा गुना हो गया था सुरी लोग फोन कर रहे हैं फोन नहीं कीजिए कोई भाई में खुछ दिर बात करनूं बहुत दिनों बाद आठ महीने बाद आपसे राके शौदी साब शुक्रिया वैबब ऑटक थैंक यू यार थैंक यू इस तरह से परताना देना नौ महीने उस वक्ट जेल लखना फिर बहराईच वाले कांड में भी दो महीने जेल लखना फिर आठ महीने इतना टॉर्चर कराना जेल में बार ब तुम उन सत्तर बच्चों की बात नहीं करोगे जो सत्तर बच्चे आउक्षिन की कमी से मर गए हैं उनकी कभी बात नहीं करोगे उनको भूल जाओ कैसे भूल जाओ अपने सामने मरते हुए उनको देखा है कुरोना के टाइम जब इस भारत में इंडिया में कुरोना ने इंट्री नहीं की थी 27 जनवरी को मैंने वीडियो डाला था कुरोना पे लेके और उसमक्ष मैंने साफ साफ कहा बताया था क्या करना है क्या नहीं करना है कैसे इस से बचना है और 30 जनवरी को पहला केस इंडिया में आया मैंने मानिनी है पधान मंत्री नरेन मोदी जी को 19 मार्ट को ही एक लेटर जेल से सुप्रिटेंडन जी के दारा बिजवाया और उसमें साफ कहा कि हम कम्निटी ट्रांस्विशन से बस नहीं सकते हमारा भारत देश ऐसा है क्योंकि मैंने पूरा भारत घुमा है कितनी गरीबी है एक घर में चार-चार लोग कैसे रहते हैं एक पूरी जुग्गी जो बड़ी बस्ती होती है हजारों लोग उसी में रहते ह जैदू भाई जी हैं तो उसमें रहते हैं वो कैसे रहते हैं कैसे दूरी दोगज की दूरी रहो कहे देना आसान होता है पर वह इतनाासान नहीं है. गरीबों के लिए कितने माइगेरेंट बेचारे चलते चलते गए, ट्रेनों में दब गए, घरीबी कितनी है ? आज क्या हालत हो गई है हमारे देश की कुरोना वाइरस इस तरह से फैल चुका है कि हम दुनिया के दूसरे नंबर पर पहुंचने वाले हैं ब्रजील को भी छोड़ देंगे चिंदनेंग मोजी किद्धी के दोस्ट ट्रम्प सहब और ये इंडिया फस्ट और सेकेंड नंबर पर रह गया है 48 लाख कोरोना वाइरस से केस हो चुके हैं और 60 जार से जादा मौते हो चुकी है बहुत कुछ करना चाहता था इस कोरोना वाइरस के लिए आठ महिने मैं शायद बहुत कुछ कर सकता था पर करने नहीं दिया गया जेल में जान बूच के मुझे इस तरह से रखा गया कि मतलब समझ लिए कि टौलेट करने के लिए आधे-धे घंटे के लिए लाइन लगानी पड़ती थी नहाने के लिए आधे दे घंटे के लिए लाइन गानी पड़ती थी गर्मी एतनी हो जाती थी कपड़ा पहन के पूरा नहा के पूरा बिस्तर बिजा के बिस्तर को भी भिगा देता था तब जाके लेटता था और वो डेड़र सो लोग पांसो चौतिस लोगों की रहने की जंगा है वो लेकिन सोला सो कैदी थे अब बताईए वहां पर कैसे शोशल लिस्टेंसिंग हो जाएगी वह खौप था लोगों की सांसेंस लोगों बद्बुआ लोगों की मतलब पिशाप के महेक अरे एक ट्वालेट होता था एक सो पचास लोगों के बीच एक ट्वालेट किस तरह से जिंदगी गुजरी है और एक बात बता दूँ स्री मैं नहीं सफर वक्तिया हूं पूरी फैमली को हरास किया है पूरी फैमली को जिस त जिंदगी बस चलानी थी तो मेरी बच्ची मेरा बच्चा जो 11 महीने का था जब चल नहीं पाता था तो तो उसे छोड़ गया था आज चलता है दोड़ता है बोलता है पिछली बार भी जब बी आईडी में 70 बच्चे मरे थे और उस वक भी बिना बाद के जूट केस में फस दिया गया और जब 9 महीने बाद High Court ने कहा गया रे डॉक्टर कफील की कोई गलती नहीं थी इंक्वाइडी रिपोर्ट में आ गया रे डॉक्टर कफील की कोई गलती नहीं थी तो भी जब बाहर आया तो मैंने अपनी बच्ची को चलते हुए देखा उस वक भी अपनी बच होके मैंने दोनों बच्चे मुझे बाप पापन का मतलम नहीं समझते हैं अब बुजान का मतलम नहीं समझ पाते हैं पिता जी का मतलम नहीं समझ पाते हैं यह दर्द है मेरी माँ 65 साल की बुड़ी होके हाई कोट और सुप्रीम कोट के चकल लगाती रही तब जाके यह जीत से मत्हुरा लाते वक्त मेरा इंकाउंटर नहीं कर दिया विकास दूबे की तरह वन्ना तो शायद वो मुझे मारी देते लोगों की आवास को दबाना ही इनका काम है वहराल आडर आपको पढ़के सुनाना चाहूंगा इतना अच्छा ओडर गुमिन मातुर साब ने अच्छा कि अच्छा ने किया है सुप्रीम कोर्ड का भी दन्यवाद करूंगा वर्ना तो हाई कोर्ड मेल डेट पे डेट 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 पे डेट हर चौदा निन पे कैसे एक एक दिन कटेगा एक घटे कटेगा यह सोचता था कैसे वो टाइम आएगा जब वो मैं बहान न जो उसने कहा कि पंदर दिन में फैसाफ ना हूं और मैं चीफ जस्टिस बोहिन मातुर जी का हाथ जोड़के शुकुर गुजार हूं जो इन्हों ने इतना अच्छा ओडर दिया पंदर दिन के अंदर ही इसमें साफ साफ लिखा है कि कि एमभीएस करने के बाद 2016 में मैंने जोइन किया था 2017 में घटना हुई थी एक साल का जूनियर था मैं जूनियर मोस्ट डॉक्टर अब फिर भी उन बच्चों को बचाने के लिए जीजान लगा दी और उसके बावजूद उनको जेल भेज़ दिया गया और यह यह नहीं इसके अलावा नहीं गभी यह नहीं पूरी फैमिली को सरकार ने बुरी तरह से तोड़ना चाहीं मेरे भाई पर गोली मारी गई थी आपको याद होगा शायद वहां पर जहां पर चीप इस्टर खुद मौजूर रहते हैं 500 मिटर दूरी पर आज तीन साल होने जा रहे हैं उस बात को एक भी कोई जिरिफ्तारी नहीं हुए और कोई चार्ज नहीं हुआ है कि वहल आते हैं एंउ-एम-उ के जो लोग कहते हैं कि भाषर मैंने गलत दिया था उसके बारे में कहते हैं कि मैंने भड़का भाषर दिया था कहते हैं कि मैंने दो दो धर्मों के बीच, दो रिलीजन के बीच, एन्मिटी, हेट्टेड, वाइलेंस, खैलानी कोशिश की, पूरी स्पीच लिखी है उन्होंने, पूरी स्पीच, दा वर्जन अब दे स्पीच, पूरी स्पीच लिखी, एक एक लाइन लिखी है कि जो मैंने बोला है, और उसमें नफ्रक फैलायें, मैंने बात की ती देश की अखणिधा की, यूनिटी की, सथभाउना की, मैंने बात की थी एज्यूकेशन की, ہल्थी की, इंप्लाइमेंट की, इकनौमी की, रोड की, हाउसिंग की, मैंने बात की ती अमारे पचास परसंदें बच्चे του प्रिच, प्रस perlu कुपोशर का शिकार हैं मैंने बात की थी कि इंडिया कैसे एस और चाईवी का है बनता जा रहा है मैंने बात की थी कि 72 परसंट आफ पॉपुलेशन हमारी अभी भी हेल्थ स्ट्रक्चर महां पर है नहीं आज हालत दिखाई दे रही है ना आज कहे रहा है हम इतना जीडीपी खर्चा करेंगे एक परसंट जीडीपी खर्चा होता था एक गरीब को इलाज नहीं मिलता है और मर जाता है तो बचारे कंधे पे लाद के लेके चले जाते हैं उसके लिए लड़ा था कैम किया पूरा इंडिया घूमा एक सो तीन कैम किये पचास हजार बच्चों को देखे मुष्ट में दवाइँंगे अके लिए नहीं गिया बहुत से डॉक्टर बहुत से लोग में साथ सामिल थे बहुत लोगों ने साथ दिया पर हुआ उसको भी दवा दिया गया इस कुरोना अक्नो टाइम के मैं जब काम कर सकता था शायद कोई नई दवा खोश सकता था करोन बाहर आ गया हूं कोशिश करूँगा और फिर से मुखमंत्री योग्या दितनाज जी से निवेदन करूँगा कि मुझे नौकरी पे वापस ले ले तीन साल से सस्पेंट किये हुए है कैसे जिन्दगी चल नहीं है कैसे फाइनिशल कंडिशन है आपको बता नहीं सकता सुप्र पर लड़ा कहते हैं ना इस जुम के दौर में जुमा कोले है कौन अगर हम भी चुप रहेंगे तो बोले है तो बोलना जरूरी है किसी ना किसी को पुर्वानी देनी होगी तो शायद उपर वाले ने मुझे चुना है बहराल बाहर आ गया हूं दो कोशिश करूंगा कि सबसे पहले विहार आसाम केरल करनाड The Trans जहां पर बार आई हुई है बार बार से तो एक बहुत बड़ा नुकसान होता है घर डूप जाते हैं घर तूट जाते हैं लोग बिखर जाते हैं लेकि सबस्याद नुकसान तब होता है जब बार का पानी चला जाता है पिछली बार हम लोग केरल और असम और बिहार में हम लो चमड़ी की बिमारियां आखों की बिमारियां कान बैना बहुत होता है उस पर काम करना चाहूंगा कुरोना वार्णा ये वारियर की तरह काम करना चाहूंगा कोशिश करूँगा अगर योगी जी की किर्पा होगी नौकरी अगर वापस मिल गई तो किसी हास्पिजल से अटाइच हो के रिसर्च करूँ और कोशिश करूँ कि कोई नई दवा जाद हो पाए जिससे हमारा देश क्यों कि और किसी की मौत ना हो बढ़ता जा रहा हर रोज हलाल लोग मर रहें एक का भी मरना बहुत खतरनाग बार जिसके घर में परिवार में एक मौत होती है वही हो जानता है एक भी मौत होती है और यहां तो सब 65-65 हलाल लोग मर चुके हैं उस पर काम करना चाहूंगा और अगर वैक्सीन के लिए कहेंग होंगा मैं कि यह मेरी नई योजना है अभी कुछ दिन अपने बच्चों के साथ रहना चाहता हूं अभी तक मिल नहीं पाया हूं कल भी आप सोच लिजिए कल साड़े ग्यारा बजे डिस्टिक जेल मत्रा में आर्डर पहुंच गया था हाई कोड़ का लिकिन फिर भी बारा घंटे तक यह लोग यही कोशिश करते रहें कि किसी तरह से कोई और केस में भसा दें जैसे इन्होंने पिछली बार आलीगर में जब मुझे गिरिफ्तार किया था मुंबई से जब मुझे बेर दस फरवरी को मिल गई ती तो चार दिन तक चार दिन तक कोड़ के आदेश के दो दो बार आदेश के बाओ जो छोड़ा नहीं मुझे इलिगली मुझे डिटेंड करके रखा और फिर नसे लगा दी नसे निशनल सिक्योर्टी एक्ट मैं टर्रिस्ट हुचा दाड़ी बढ़ जाती है जेल में बढ़ जाती है आज तक कभी आपने सुना है मैं किसी इंद जाम लगाओं तो जाम वो लगाते हैं जिनका खुत का दिमाग गंदा होता है जो भरा होता है गंदगी से वो दिमाग वो लगाते है अभी यूपी से अभी यूपी से घर नहीं गया हूँ गोरकपूर नहीं गया हूँ क्योंकि लोग कह रहे हैं कि कि इसमें पताने की कोशिश कर रही है कि फिर से कूछ कर दें या इन्काउंटर कर दे मर वा दें बहुता है आपके बीच में ना रहा हो हो सकता हो यह हमारी और आपकी आखरी मुलाकात को यादो जी जी सही कहा रहा है मिनास गलियर आप थैंक यू शुक्रिया शुक्रिया मोहंचान जिंगी चोजी समर साब थैंक यू तो मैं कह रहा था कि फुरुना वायरस एक ऐसी डिजीज है जो फैलती ही रहेगी मैंने उस उननीस मार्च को ही लिख दिया था कि 30-40 लाक लोग उस वक्त मैंने इस्टिमेट किया था कि अफेक्टेड होंगे और अलेडी 30-40 लाक लोग अफेक्टेड हो चुके हैं और अभी यह रुकेगा नहीं अभी यह एक साल चलेगा जब तक वैक्सीन नहीं आएगी अभी यूप आप सबकी बहुत जरूरत है आप सबका बहुत सहयोग की जरूरत पड़ेगी जी सहसाथ साब जी प्वांडे साथ नमस्कार नमस्कार राहरे रादे रादे किष्णा की नगरी में हो विल्णावन जरूर जाना चाहूंगा एक बार ठाकुर जी की दर्शन करने के लिए बात यहाँ पर लोग मन की बात करते हैं लेकिन यह नहीं बताते हैं अब आप देख लिए हम लोग तो टीवी पर देख रहे हैं पिछले तीन महीने से सुषान सिंग राजपूत को ही सुने जा रहे हैं भाई फोन ने करो फोन करने के वाज़ा से बार बार पॉज हो जा रहा है राजपूत की तीन महिने से लगाता टी पे बात किये जा रहे है मन की बात लेकिन कोई ये नहीं बात कर रहा है कि हमारा जीडीपी कल परसों जीडीपी शायद रिलीज हुआ है और हमारा जीटीपी जो है भाई फोन नहीं करो मैं कह रहा हूँ पर इस वर चन साहब कोई फोन ना कीजिए प्लीज बहुत दिनों बाद आप लोगों से मिला हूँ आप लोगों के चेहरे दिखाई दे रहे हैं मुझे समसुन मलिक साहब नूर खान रियान ख वेट जो होती है वो नहीं हो रही है शायद कुछ टीवी एंडी टीवी है या आपका मिरन ना हूँ है टाइम्स ना हूँ है या फिर इंडिया टुडे है इस सब पर हो रही होगी पर जो यहां पर बातें हो रही हैं वो यह नहीं हो रही है किस तरह से माइग्रेंट हमारे क करोडों लोग किस तरह से पैदल चले और चलते चलते मर गए उस धूप में कड़ी धूप में मरत गए यह बात नहीं हो रही है कि अनमप्लाइमेंट कितना बढ़ गया है लोगों को नोकरिया नहीं है लोगों को खाने को नहीं है 500 रुपया आपके अकाउन में डाल दिया गय है आप पूरी आठ दिया लोगों की फैमली है खाते रहे हैं इन सब्सक्राइब में हमारा जो जो कोई भी आप फार देख लीए क्या हालत हो गई है कोई भी सरकारी हास्पिटल में जाना नहीं चाहता है आपने ध्यान दिया है कोई भी बड़ा मंत्री कोई भी बड़ा अधिकारी कोई भी बड़ा जो है चीप मिनिस्टर हो या कोई भी मतलब मैं नाम नहीं लूँगा सब लोग विदानता में जाके इलाज करा रहे विदानता यानि की नवड़ा में करोड़ो रूपे का इलाज करा रहे हैं लें कोई भी सरकारी हास्पिटल में नहीं जाना चाहता है क्यों क्यों कि सरकारी हास्पिटल के हालत खराब है वहां गरीब जाएगा गरीम मरेगा और गरीम मरता है तो मर जाने तो क्या फरक पड़ता है तो जो लोग यह सूचते हैं कि बार-बार जेल में डालके, मारके, पीटके, तोड़के, यहां मारो, यहां मारो, उल्टाल पड़ला आपको, डंडे सहे मारो, गान लाल कर दो पूरी तरह से, पैर पे मारो, करते रहो, यह एकदम तोड़ दो इसको, तो वो शायद नहीं जान जानते हैं कि, एक बात सिखाई गई थी कि, डरना नहीं है, I won't bend, I won't bend, मैं जुकूंगा नहीं, डरना आता नहीं हमें, चाहे जितना भी दरा लो, हर बार एक नहीं ताकत से उठेंगे, चाहे जितना भी जुका लो, कहते हैं ना कि, लोग हमें दुश्मने जान कहते हैं, अरे हम इस मुल्क की मिटी को भी अपनी मा कहते हैं, उसको तुम जो है, उस पे एने से लगा देते हो, कोट ने कहा है, कोट ने कहा है कि जो कुछ है, यह इवायद एने से लगा है, सारा इवायद लगा है, देखो कि क्या हालत बनाई है बट्टी सावा आप बोल ले हो तो देखो क्या हालत बना दी है मैं कुपोशर के लिए वो कर रहा था यह देखो यह टांगे है मेरी यह हाथ है खाना जो है लगी का जो मैं खुद को पोशर का बच्चों का इलाज क्या करता था आज खुद को पोशित हो गया घरवानों को किस तरह से परिशान किया गया है वो बता नहीं सकता पर आप लोग जो 138 करोड देशवासी हैं मेरे उन सब का साथ मैं कभी भूलूँगा नहीं खास कर पुछ लोगों का जो लोग बहूत करीब थे इंद्रा जैस इम्याम पुझाल आयूबी एबाद साहाब अनुज सिंग मनोज पढ़ब पांडे ए घंध मनीज स्षिंग मनीज सिंग मनेज सिंग मनी दिलिफ कुमार सहब नज्दिफ इसलाम स्वाइव ऐसे बहुत से लोग हैं इसे बोख से लोग में नाख्षी है हम है इर्फान गाजी बहुत का नाम तो नहीं ले सकता मैं बहुत से लोग सबने बहुत मदद की हैं सबका बहुत बहुत शुक्तिया जल्दी बिहार आ रहा हूं जल्दी हम डॉटर कफील खान मिशन इसमाइल फाउंडेशन के तहट कैम्प लगाएंगा और इस बार एक बड़ी टीम बना के एक साथ कई जहां पर असम बिहार तमिलनाडू करनाटका क कि देडिल आंद्रपरदेश जहां जहां पर मद्परदेश जहां जहां पर बाढ़ने बस्चिम बंगाल जहां पर तुफान आया हुआ है अभी लोगों को घरों पर तूटे उपड़े हैं हर जहां जाना चाहूंगा पुरवान चल अपना गुरपूर अपना प्रवी बनाकर एक बड़े लेविल पर कैम करेंगे और इसमें आप सब का बहुत हैं सई यहिए मैंग वर्मा सहाब कुछ लोगों से बाते कर लेता हूं मैंग वर्मा सब सही कह रहा है मैं दाड़ी कल काड़ दूंगा बच्चों का इंतजार कर रहा हूं बच्चे आ जाए एक बार उनसे मिलनूं उसके बाद मेरी गोटी वापस आ जाएगी अवनीश चावरा साब जी हाँ बहुत मारा बहुत मारा फिजिकली और मेंटली बहुत टार्चर किया फिजिकल मेंट टार्चर होता है वो इस तरह से होता है कि शायद जख्म थोड़े भर जाते हैं पर जो मेंटल टार्चर होता है वो बहुत दिनों तक रहता है दिमाग खरा हैं दस साल बुड़ा कर दिया है जुबेर पीके साब बोलना जरूरी है बोलेंगे नहीं तो कहते हैं कि बोलेंगे नहीं तो किसी को तो बोलना पड़ेगा सब तो चुप हैं किसी को तो बोलना पड़ेगा जैदु जैदु साब आपने वहां से बैठके हां इंडिया से बाहर बाहर गल्फ कंट्रीज में यूएस से, यूके से, केनेडा से, स्विजलेंड से, बहुत से खत मेरे पास आया करते थे वहाँ पे जेल में, उन सब को बहुत बहुत शुक्रिया है, सत्या, सिर्कान साथ सत्की जीत होती है, सत्मे जैते, हमें अपने कांस्टिचूशन में अपने कबजे में करके लोगों को परतारीत करते हैं, वो सही नहीं है, अर्टोक्रेटिक यह हमारा देश डेमोक्रेटिक है, तो डेमोक्रेटिक कंट्री है, तो डेमोक्रेटिक कंट्री में आपको फ्रीडम आफ स्पीच, एक आर्टिकल 21 में दी गई है, लिबर्टी, स्व बोलना जरूरी पड़ेगा, हम नहीं बोलेंगे, कुर्बानी देनी होगी, किसी ना किसी को पुर्बानी देनी होगी, तुर्थ मस्ट, शिरों कुमार साब, यस, थैंक यू, शाइना, मुज़र्बियाज, सिदानशु कुमार, हाँ, कुछ दिन, कुछ दिन, एक्सरसाइज करूँगा, और, हेल्थ बनाऊँगा, क्योंकि जिन्दा रहना है, आप लोगों के बीच रहना है, और काम करते रहना है, तो हेल्थ पे भी ध्यान दूँगा, डेरिक कुजर, थैंक यू, या जरूर मैं करूंगा, थैंक यू, शाइज शुबान जमाल सावा, मुहमत कलापटी, फ्रम दुबई, आल्दबेस, थैंक यू, मैंने कहा ना, गल्फ कंट्री से बहुत कार आया, बहुत मिला है, किरल के लोगों ने बहुत सयोग किया हुआ है, पुरा साहुत ने, पुरा नौर्ट ने, पुरा सेंट्रल ने, बिहार के लोगों ने जिस तरह से आंदोलन चलाया, पस्चिम बंगाल में जिस तरह से आंदोलन चला, आसम में जिस तरह से आंदोलन चला, अभी हमारे कई भाई अभ तो हम डिसकुस नहीं कर सकते हैं, तो इस वज़ा से अभी बच्चे मेरे पास पहुंचे नहीं है, मैं अभी अपने बच्चों को देख नहीं पाया हूँ, आखे तरस रही है, गले मिलना चाहता हूँ अपने बच्चों साथ, अपनी मा की गोद में लेट के रोना चाहता ति जिस तरह से जिस तरह से जिंदगी कर दी है अपने ही बच्चों को से दूर कर दिया है एक बार उनसे मिलना चाहता हूं एक बार एक बार महा की गोड में लेटके सोना चाहता हूं सुभून की नीन्थ सोना चाहता हूं यार पुझता है जिल में क्या होता था और दो गंटे पर पहरा लगता था अहां साथ भी 146 कैदी नसर नमहें नहीं सकुसल है पांच बज़े सुबा लाइन लगाओ परेड लगाओ आठ महें ने तो मैंने अभी चार पंजने के लेटर में साथ लिखी आप लोको चाहद मिलना होगा चंद मित्रा साहब थैंक यू मुदसी साहब बुश्रा दीपक जादाओ अमजद पंडिजी तयाव खान रोहित हम जैप्रकास चाचा विजेश विजेश सिंग की बड़ी आदाई जो गुरत्पूर में थे योगेश सिंग जी सब आप लोग का सब लोग का बहुत-बहुत धन्यवाद है कुछ और पुछना चाहेंगे कि फिर मिलेंगे बहुत-बहुत शुक्रिया आप सब का आदम गां आपको भी फूल गुलाब का फूल आप एक बात लास्ट में पस यही कहना चाहूंगा कि आप सबकी वज़ा से ही आप सबकी मेरी फैमली तो दोड़ी ही मेरी माँ बुड़ साल की उमर में घूम रही थी एक वकील के पास से दुक्रे वकील के पास पैर पकबाड़ा के रो रही थी कि किस तरह से मैं बाहर आ जाऊंगा तो उनका तो है ही योगदान भाई बैनों का तो योगदान है आप सब का ही बहुत-बहुत योगदान है आप सब के विदा शाय करके है इसको बेंट किया हुआ उसके लिए आवाज आपको उठानी पड़ेगी टूटर एकाउंट क्यों बेंट किया ऐसा क्या कर दिया था आप तो साहाई को आडर आ गया जिसमें बार साफ साफ कहा गया है यह यह जी सन्नी परिजाचीजी कि यह इलीगल था जस्टिस प्रिवेल यस अमिज सोहल साथ मुंम्मद गयूर कहिशी दिनेश कुमार यादो जी कुछ दिन अपने परिवार के साथ रहिएगा मेडिया से दूर रहूंगा जी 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 जरूर जरूर राकेश चौदी साथ थैंक यू आदिल थैंक यू आप सबका बहुत- बस अपनी फैमिली का इंतिजार कर रहूं शायद कुछ घंटों में उनसे मिलूंगा और कुछ दिनों में ही आपके सामने नए जोश में नए जोश के साथ फिर से सामने आऊंगा आपके साथ जी मैथ्यू साहब मिर्दूला मिर्दूला हाओ आर यू उबैद सनोज कुमार जी तेंक्यों डाटर किर्ति सिना मुदसिर खायमत साथ जी जाजिब इतने सारे गुलाब मत भेजिए भाई बस बस नए अमिद्दिन साहब जैसे आप कह रहे हैं कि वैसे ही आप लोगों का साथ चाहिए होगा हम लोगों को जो में बिसिक एशू है रोटी कपड़ा मकान और स्वास्त और नौकरी और सिक्षा की बात करनी है उस पर ही हम लोगों को काम करना है कि हर गरीब को 138 करोड भारतियों को देश्वासियों को उनका अधिकार मिले चाहिना जो है घुसा जा रहा है देश के अंदर इस तरह से नहीं हमारे सैनिक पाकिस्तान के सरहदों पर मारे जा रहे हैं रोज उस तरह से नहीं सब को मोटोर जवाब देना है मैंने जो इनके प्लाइटीस बेड का एक हास्पिट्र वांसो इस बर्द का स्टार्ट करने वाला था उस वक्तर कफील खान मिशाइन के इस माइल फांडिशन के उससे फिर से कोशिच करूँगा स्टार्ट करूँग और जहां पर ही रूयाद हो लशकर साहब फिर से स्टार्ट करूँगा और कोशिश करूँगा कि जमीन जल से जल ले लूँ और हर गरीब का वहाँ पे फ्री इलाज हो ऐसे ही जैसे बड़े बड़े हास्पिटल में नोड़ा में और गुरगाओं में और दिली में और एमदाबाद अकोलकतार में होता है फ्री में आप सबका सही होगा इसकी जरुवत होगी जै हिन जै भारत जै मुल्निवासी जै भीम बंदे मात्रम जैस्माजवाद्वाद्वाद्व